आज बिहार को मिली एक नई ट्रेन जिसकी सुरुवात आज से हो चुकी है यानि कि कल से आप इस ट्रेन में सामान फड़ी चालोन इसका देख सकेंगे जो कि सब्ता में यह ट्रेन तीन दिन चलेगी रवसकार दोस्तों डेल नू चलेव में आपका स्वागत है और इस वीडियो आपडेट में जानेगे इस ट्रेन के डिटेल्स के बारे में जिसका शुरुवात आज से होने वाला है और इसका टाइम टेबल भी डेल बे ने कर दिया है जारी इसके साथ यह ट्रेन को आज हड़ेंडी दिखाई जाएगी जिसमें की असुनी वैसनर इस ट्रेन को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से ट्रेन को रवाना करेंगे यह ट्रेन है गौड़ा राची इंटर सिटी इसके सुरुवात भले ही गौड़ा से हो रही हो लेकिन यह ट्रेन बिहार के बड़े डेलवे स्टेशन होते वे चलेगी और बिहार के यात्रियों के लिए इस ट्रेन का एक बड़ा तौफा भी मिल चुका है क्योंकि बिहार में और बिहार होकर चलने वाली इस ट्रेन में कई सारी सुभधाई रहेगी और ये डिर्यक्ट ट्रेन कनेक्ट करेगी बाका, गोड़ा, भागलपूर, मुंगेर, धनवाद, रांची और बुकाड़ों को एक दूसरे से ऐसे में इस ट्रेन की सुरुवात आज से होने वाली है, जिसका पूरा सुभधा पैसंजर को मिलने वाला है इस ट्रेन में बुकिंग कल से होगी सुरू और आज इस ट्रेन को हरज़नी दिखा कर रड़ावाना किया जाएगा यह ट्रेन बिहार के कई बड़े डेलवे स्टेशन पर रुकेगी जैसा कि हमने आपको बताया तो चलिए जान लेते हैं कौन-कौन से डेलवे स्टेशन पर बिहार में इस ट्रेन का रहेगा इस टौपेज गोड़ा से खुलने के बाद यह ट्रेन पोड़या हाट, हसडिहा, मंदार हिल, बाड़ा हाट, भागलपूर, सुल्तान गन, जमालपूर, क्यूल, जमुई, जाजा में इसका इस्टौपेज रहेगा इसके बाद यह ट्रेन जार्खन के जैसीडी, मदुपूर, धनबाद, बोकारो, मूरी और राची में सका इस्टौपेज दिया गया है भले ही इस ट्रेन की सुरुवात गोड़ा से हो रही हो, लेकिन पैसंजर तो इसमें सफर करेंगे, बिहार से जार्कन जाने वाले जादातर क्योंकि बिहार से जार्कन के लिए एक और ऐसी ट्रेन मिल चुकी है, जिसका परिचालन मालदा डिविजन के कई बड़े डिलवे स्टेशन के रास्ते किया जाएगा अब बात करते हैं इस ट्रेन के टाइम टेबल्स के बारे में, आज यह ट्रेन एक बच कर 15 मिनट पर खुलेगी, जिसका हर जन्री दिखा कर इसे रावाना किया जाएगा लेकिन आज के बात से यह ट्रेन गुड़ा से 12 बच कर 40 मिनट पर खुलेगी और राची पहुचेगी 5 बच कर 45 मिनट पर सुवा में इसके बाद यह ट्रेन दूसरे दिसा में राची से खुलेगी तीन बज़े साम में और यह ट्रेन सुबा पहुंचेगी गुड़ा साथ बज़ कर 20 मिट पर तो यह अपडेट को किसा लगा नीचे कमेंट करके हमें अवस बताएं साथ ही नई ट्रेनों का डिटेल्स के लिए हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब जिससे कोई भी अपडेट